सो हेलो और वेलकम बैक, आइम डॉक्टर राहिल चौधरी, आई डॉक्टर, क्याट्राक्ट और रिफ्राक्टिव सर्जन, आज आपको दिखा रहा हूँ, क्याट्राक्ट या सफेद मोतियाबिंद का लेटेस्ट अपरेशन, जिसको हम लोग करते हैं, आर्टिफिशल इंटे और एक लेंज डाज है, और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कि आजकल की टिकनोलोजी इतनी अडवांस हो गई है, कि इन ओपरेशन में कोई दर्द नहीं होता, कोई इंजेक्शन नहीं होता, कोई टांका, ब्लेट, पट्ती, हॉस्पिटलाइजेशन नहीं होती, आज ओ काउंटिंग या हैंड बूमेंट है, बस पेशन को हाथ हिलतावा दिख रहा है, और आज आप अपरेशन करेंगे, और आप देखना अगले दिन, कल पेशन की नदर छे बाए छे होगी, तो मैं दिखातो हम लोगों अपरेशन करते कैसे हैं, यह शुरू करते हैं अपरेशन करते हैं अपरेशन करते हैं चैसे लग रहे है, ठीक लग रहे है? बढ़िया दिख रहा है अब चलो चैक करते हैं एक बारा मेरे माथे पर देखना नीचे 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 की तरफ नजर नीचे गरो हाँ उपर देखने एक बार ठीक है अनीच पाफ पर दो हैं परिए एक डार मेरे मेरे मीनिता नीचे की तडीक है अलफ़ेट्स नुम्झेक एक बावचि या नीचे की त खात नो जिस हुआ आलफ़ेस नंबर ऐसे या नंबर पलने है पढ़िया बावचे? तीन डो जिरो नैय पँख जेरो तीन सात साथ जीरो तीन चैर दो आच साथ यह वाला और साथ दो जीरो तीन पांच चैर साथ बहुत बढ़िया लिख रहा है छे भाई छे रोशनी जो बोलते है न हम सिक्स बाई सिक्स यह वो सिक्स बाई सिक्स है आप पूरा पढ़ रहे हो एकदम हेलो सुरेज जी सर वेरी नाइस पहले दिनी छेशे नजर आ गई अभी और साथ हो जाएगी हफ्ता दस दिन में थोड़ा बोज़ो सूजन्थी पोचाएगा अब वेरी नाइस पसाइट दवाईया चुरू कर दी थी बस एक बारी मुझे पंदरा दिन में दुबारा दिखा दीजे और फिर आप बोलेंगे ना तो मैं लेफ्ट को भी थोड़ा ठीक कर दोगा पंदरा दिन बाद अगर आपको लगता है कि लेफ्ट भी कर दू मैं तो जिल्ली को में सारा साफ कर दोना ताकि नजर उसमें काफी अच्छी आ जाएगी अभी इमेजिएटली नहीं पंदरा दिन के बाद पर पहले चेक कर लेंगे फॉल अप कर लेंगे फिर एक बार डिसकस भी कर लेंगे कि दूर का साफ होगा बीच का साफ होगा लेकिन जब भी रीड करना है तो चश्मा पहलना है वो एक डिफरेंट लेंस है जो रीडिंग बे दिखाता है उसको मल्टी फोकल कहते हैं लेकिन उसमें थोड़ा साइड इफेक्स बनता है तो पेशिंट खुश नहीं होते हैं तो 99 परसन लोगों में हम दूर और बीच का साफ कर देते हैं जब भी रीड करना है तो राइट बिल्कुल परफेक्ट हो गई है अब लेफ्ट को भी हम ठीक कर सक सकते हैं थोड़ा सा एक अफ्का आँख में पानी ना जाए गले के नीचे ना थोड़ा से कोशिश करेंगे दूर मिट्टी से बचके घर के अंता रहेंगे काला चुश्मा पैटके रखता है तिक है जी बेर नाइस